हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम बात करेंगे आपने डायमंड, Rough Diamond जो परचेस किए हैं उसके बाद की प्रोसेस क्या रहेगी। आपने सबसे पहले डायमंड को माइनिंग किया, माइनिंग करने के बाद उसको आपने सेलिंग किया, सेलिंग जो इसका आप करते हैं वो तो परचेस करेंगे ही, उसके बाद उसकी टोटली प्रोसेस आ जाएगी डायमंड पे क्या आगे प्रोसेस करनी है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमने वो Rough Diamond परचेस किए हैं तो उसके बाद हम उस पर क्या प्रोसेस करेंगे उसके बारे में मैं आज आपको टोटली जानकारी दूंगा। सबसे पहले हमने डायमंड डायमंड तो परचेस कर ही लिए है, मार्केट से परचेस किए हैं, लोकल मार्केट से परचेस किए हैं या किसी साइट से हमने डायरेक्टली परचेस किए हैं। फॉर एग्जांपल, आप Rough Diamond परचेस करते हैं, उसके बाद आपकी क्या प्रोसेस रहेगी वो भी आपको जाननी इतनी ही आवश्यक है। अगर आपने वो रफ खरीदी है, परचेस की है, उसके बाद आपको सबसे पहले एसोर्टिंग करना पड़ेगा। हमारे पास रफ आती है तो सबसे पहले उसका हम एसोर्टिंग करते हैं। अभी एसोर्टिंग में काफ़ी सारे ऐसे प्रकार आते हैं, लाइक अगर आप डायमंड देखें तो डायमंड में आपको ऐसा लगेगा इसका मुझे गैलेक्सी करवाना है, तो रफ का आप सबसे पहले क्या करेंगे, आप उसका एसोर्टिंग करेंगे। एसोर्टिंग में क्या रहेगा, सबसे पहले आप डायमंड को देखेंगे और पहचानेंगे कि ये मैं गैलेक्सी में जाने दूं या फिर इसका मैं डायरेक्टली मेकेबल बनाने के लिए उसको मैं डायरेक्टली मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में जाने दूं, या फिर इस पर काफ़ी सारी ऐसे प्रोसेस करूं, लाइक इसकी कटिंग करके इसकी प्योरिटी में सुधारूं या इसका जो कलर शेड है वो मैं चेंज करवाऊं। तो ये काफ़ी सारी प्रोसेस एसोर्टिंग के बेस रहती है। अगर हम एसोर्टिंग के बारे में बात करें तो उसमें भी काफ़ी भिन्न भिन्न प्रकार की प्रोसेस रहती है, लेकिन वो हम आगे डीप में समझेंगे कि जो डायमंड की एसोर्टिंग होती है उसमें कैसी कैसी तरकीबें निकाली जाती है और उसमें जो तरकीबें होती है वो तरकीबें हम कैसे यूटिलाइज हमारे डायमंड मैन्युफैक्चरिंग में करवा सकते हैं। लेकिन अभी तो जो फ़िलहाल प्रोसेस रहेगी वो टोटली डायमंड एसोर्टिंग के बेस रहेगी। फॉर एग्जांपल, आपने डायमंड तो परचेस किए हैं, उसको एसोर्टिंग भी करवाना इतना ही आवश्यक है। अगर आपको ऐसा नहीं पता चलता अभी कि इसका असॉर्टमेंट क्यों करवाए, डायरेक्टली हम मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में ही जाने दें, तो ये सारी नॉलेज आपको जब आप लास्ट स्टेज में पहुंचेंगे ना तभी आप सबको मालूम पड़ेगा कि डायमंड का जो एसोर्टिंग है वो कितना आवश्यक है। ना कि कोई भी डायमंड हमें मिला तो डायरेक्टली मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में जाने दे, ऐसा नहीं होता है। कोई भी डायमंड मिलता है तो सबसे पहले उसका एसोर्टिंग ही रहता है। डायमंड आपने परचेस, आपने कोई भी डायमंड परचेस किया, आपने डायमंड खरीदा तो उसका सबसे पहले एसोर्टिंग ही होगा। एसोर्टिंग करने वाला पूरा स्टाफ रहता है, स्किल बेस्ड स्टाफ रहता है, वो टोटली डायमंड का जो भी उसका शेप है उसके हिसाब से एसोर्टिंग करेगा, उसकी साइज़ के हिसाब से एसोर्टिंग करेगा। उसमें काफ़ी जो बेहतरीन प्लान मिलेंगे उसके हिसाब से, क्लैरिटी के हिसाब से, कलर के हिसाब से, ऐसी कार्य काफ़ी सारी प्रोसेस रहती है जो डायमंड एसोर्टिंग में बारे में आती है। तो इसे ही हम बेसिकली डायमंड का एसोर्टिंग कहते हैं और असॉर्टमेंट आता है वो काफ़ी बढ़िया होता है।
डायमंड का असॉर्टमेंट हो गया तो आपको मालूम हो जाएगा कि डायमंड मेरे पास है, रफ स्टोन है, उसमें से कितने परसेंटेज डायमंड मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में जाएँगे। ये भी काफ़ी आवश्यक होता है क्योंकि इसकी सारी प्राइस लिस्ट हमें डिसाइड करनी पड़ती है, उसके बाद ही हम डायमंड सेल कर सकते हैं। इसीलिए ये काफ़ी सारी प्रोसेस रहती है, वो काफ़ी खर्च वाली रहती है, इसमें काफ़ी सारा आपका मुनाफा भी काउंट डाउन हो जाता है और इस पे काफ़ी सारे पैसे भी लग जाते हैं। इसीलिए डायमंड की असॉर्टमेंट है, उसके बाद हम नेक्स्ट जो है देखेंगे। इसीलिए डायमंड की असॉर्टमेंट है, उसके बाद हम नेक्स्ट देखेंगे कि डायमंड पे कैसी कैसी प्रोसेस रहती है। तो ये डायमंड का जो प्रोसेस है उसमें ये डायमंड असॉर्टमेंट है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है और वो भी होना चाहिए डायमंड के भीतर, क्योंकि डायमंड का असॉर्टमेंट ही डायमंड की सच्ची वैल्यू हमें वेल डिफाइन करवा सकता है।